क्या आप जानते हैं नवरात्रि में नौ दिनों में नौ देवियों की पूजा की जाती है? और किस दिन किस देवी की पूजा की जाती है? अगर नहीं तो बने रहें हमारे साथ। आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा नवरात्रि के नौ दिनों में किस दिन किस देवी की पूजा की जाती है। पहला दिन प्रतिपदा, इस दिन देवी शैलपुत्री की पूजा की जाती है। वह ब्रह्मा, विष्णु और महेश की सामूहिक शक्ति की अवतार हैं। दूसरा दिन द्वितीया, इस दिन देवी ब्रह्मचारिणी की पूजा की जाती है। वो आनंदित होती हैं और उनकी पूजा करने वाले सभी भक्तों पर सुख, शांति, समृद्धि और कृपा प्रदान करती हैं। तीसरा दिन तृतीया, इस दिन देवी चंद्रघंटा की पूजा की जाती है। वो सुंदरता और अनुग्रह का प्रतिनिधित्व करती है और जीवन में शांति और समृद्धि प्रदान करती है। चौथा दिन चतुर्थी, इस दिन देवी कुष्मांडा की पूजा की जाती है। उन्हें विश्व का निर्माता माना जाता है। पांचवा दिन पंचमी, इस दिन देवी स्कंदमाता की पूजा की जाती है। वो स्कंद या कार्तिकेय की माता है। दिन छह, इस दिन षष्ठी देवी कात्यायनी की पूजा की जाती है। कात्यायनी का जन्म महान ऋषि काता के घर दुर्गा के अवतार के रूप में हुआ था। दिन सात सप्तमी, इस दिन देवी कालरात्रि की पूजा की जाती है। उनका रंग सावला, अस्त व्यस्त बाल और निडर मुद्रा है। दिन आठ अष्टमी, संधि पूजा और Rama Navami इस दिन मनाई जाएगी। दिन नौ दशमी, नवरात्रि पारण का दिन। आप सभी को नवरात्रि की बहुत सारी शुभकामनाएं। होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।